वामाक्षी से समझते हैं। गुड मॉर्निंग वामाक्षी, बताएं।
जी बिल्कुल, गुड मॉर्निंग। शुरुआत करते हैं हम लॉजिस्टिक्स स्पेस से। डिलीवरी के ऊपर एक रिपोर्ट आई है बैंक ऑफ अमेरिका सिक्योरिटीज़ की तरफ से और उन्होंने खरीदारी की राय बरकरार रखी है। ये स्टॉक पर लक्ष्य रखा है 700 प्रति शेयर का। उनके मुताबिक ये जो फेस्टिव सीजन में जो सेल्स होंगे, जो बिक्री होगी, उसी के चलते हायर वॉल्यूम्स देखने मिल सकते हैं। मीशो स्पेसिफिकली इस कंपनी के जो स्ट्रॉन्ग फेस्टिव सेल्स नज़र आएंगे, उसी के चलते डिलीवरी को काफ़ी फ़ायदा होगा। एक्सप्रेस वॉल्यूम्स भी काफ़ी पिकअप होने की उम्मीद है और एम एन ए यानी कि मर्जर्स एंड एक्विजिशन के लिए काफ़ी रूम बनता हुआ नज़र आ रहा है। तो ये सारे फैक्टर्स को ध्यान में रखते हुए डिलीवरी पर बैंक ऑफ अमेरिका सिक्योरिटीज़ ने खरीदारी की राय बरकरार रखी, लक्ष्य रखा 700 प्रति शेयर का। अगला स्टॉक जो है वो है नज़ारा टेक। जेफरीज ने खरीदारी की राय बरकरार रखी, लक्ष्य को बढ़ाया है उन्होंने, 860 प्रति शेयर कर दिया गया है। जेफरीज की मुलाकात उनके नज़ारा टेक की जो फाउंडर और एमडी है नीतीश मित्रसेन उनसे हुई है और उनके मुताबिक ग्रोथ आउटलुक नॉडविन और स्पोर्ट्स कीड़ा के लिए काफ़ी मजबूत नज़र आ रहा है। रियल मनी, रियल मनी गेमिंग यानी कि आरएमजी ये भी काफ़ी एक अट्रैक्टिव मार्केट नज़र आ रहा है और इसी के चलते जेफरीज ने नज़ारा टेक के सारे अनुमान को 5 से 13 प्रतिशत तक बढ़ाया है। ये सारे फैक्टर्स को ध्यान में रखते हुए जेफरीज ने नज़ारा टेक पर खरीदारी की राय बरकरार रखी और लक्ष्य को बढ़ाया है, 860 प्रति शेयर कर दिया है। महिंद्रा फाइनेंस अगला स्टॉक है जो फोकस में है। CLSA ने आउट परफॉर्म की राय बरकरार रखी, लक्ष्य को बढ़ाया है, 260 प्रति शेयर कर दिया है। बिजनेस ट्रैजेक्टरी उनके मुताबिक काफ़ी मजबूत नजर आ रही है। मैनेजमेंट एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि क्रेडिट कॉस्ट 2 से टू, टू पॉइंट टू परसेंट तक रह सकते हैं एफ वाई ट्वेंटी थ्री में। एक्सपेंस रेशियो भी काफ़ी एलिवेटेड नज़र आ सकता है, मगर कलेक्शंस है वो काफ़ी हेल्दी है। तो ये सारे फैक्टर्स को ध्यान में रखते हुए महिंद्रा फाइनेंस पर CLSA ने आउट परफॉर्म की राय बरकरार रखी, लक्ष्य को बढ़ाया, 260 प्रति शेयर का कर दिया है। और अब आखिर में फोकस करते हैं जनरल इंश्योरेंस स्पेस पर। क्रेडिट स्वीस की रिपोर्ट आ रही है। उन्होंने स्टार हेल्थ और ICICI Lombard पर आउट परफॉर्म की राय बरकरार रखी। उनके मुताबिक अगस्त की जो इंडस्ट्री ग्रोथ थी वो 12% ईयर ऑन ईयर आई है। नई गाड़ियों की बिकवाली के चलते मोटर इंश्योरेंस सेगमेंट में अच्छी रिकवरी देखने मिल रही है और पूरे सेक्टर की बात करें तो यहाँ पे जो रिकवरी नज़र आ रही है वो एफ वाई ट्वेंटी थ्री पूरे साल जारी रहेगी। तो ये सारे फैक्टर्स को ध्यान में रखते हुए क्रेडिट स्वीज ने स्टार हेल्थ और ICICI Lombard दोनों स्टॉक पर आउट परफॉर्म की राय बरकरार रखी।
ओके, वामाक्षी, शुक्रिया ये सारी की सारी खबरें ब्रोकरेज रिपोर्ट्स हमारे साथ शेयर करने के लिए। लेकिन इसमें नज़ारा टेक्नोलॉजीज इस स्टॉक पर फोकस ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि कल इस स्टॉक में करीब साढ़े तीन परसेंट के अप मूव्स हमने देखे थे। स्टॉक में कोई मेजर मूवमेंट पिछले हफ्ते नहीं नजर आया, लेकिन कल ही की ये तेजी है और उसके ठीक बाद एक रिपोर्ट का आना, जेफरीज की रिपोर्ट, और यहाँ पर पर्टिकुलरली स्पोर्ट्स का ट्रेंड बढ़ने से काफ़ी हद तक बिजनेस और ग्रोथ आउटलुक जो है मजबूत होता दिखेगा, ये रिपोर्ट का कहना है। नज़ारा रेगुलेटरी से पहले बड़ा फैसला ले सकता है, पाँच से तेरह परसेंट फंड जुटाने की संभावनाएं हैं। जेफरीज ने नज़ारा टेक के मैनेजमेंट के साथ मुलाकात की, उसके बाद ये रिपोर्ट जारी की है।
खरीदारी की राय उन्होंने बरकरार रखी है। 860 के टारगेट, 749 की कल की क्लोजिंग थी, यहाँ से 860 के टारगेट्स एक्सपेक्ट किए जा रहे हैं। तो नज़ारा टेक पर खास नजर रहेगी। लेकिन।